ਟੌਨ ਰੋਲੀ ਮਿੱਠੀਏ ਸੱਜੀ ਬਾਂਹ ਦੇ ਟੈਟੂ ਹੱਥੀਂ ਪਾਇਆ ਕੜਾ ਸੋਹਣੀਏ।
Sohan ji music team this side. तो जैसा कि आपको पता ही है कि सिद्धू भाई की अपकमिंग गानों से रिलेटेड तो काफ़ी सारी वीडियोस अपलोड कर रखी है मैंने, जैसे कि rebirth triple zero eight और डिमाइस के बाद से सारे लीक्ड एंड अनरिलीज ट्रैक्स वगैरह। तो उन्हें चेक करना हो तो चैनल पर जाके खुद ही चेक कर लेना। बट आज की इस वीडियो में म्यूज़िक से थोड़ी सी अलग चीज़ बताऊंगा। सिद्धू भाई ने जितने भी टैटू बनवा रखे थे उनके पीछे का रीज़न और details बताऊंगा। और हाँ, सिद्धू भाई के फ़ैन पेज है ये, इन भाई को शाउट आउट है क्योंकि ये सारी इन्फो बताने का आइडिया इनकी पोस्ट की वजह से आया मुझे। सो चाहो तो भाई को फॉलो कर सकते हो, यूज़र नेम तो स्क्रीन पे दिख ही रहा होगा। तो देखते रहो, काफ़ी कुछ पता चलेगा। तो बिना वक्त गंवाए बात करें उनके tattoos की, तो उनके राइट फोर आर्म में एक टैटू है जिसमें कि स्कल है और उसमें ए के फोर्टी सेवन जो गन है वो भी है। तो इसमें तो वैसे ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है मुझे, ये इन्होंने जस्ट अपनी डेडली क्रिएटिविटी को बताने के लिए करवाया होगा। और नेक्स्ट टैटू है इसी टैटू के थोड़े साइड में, जो कि उनके खुद के चैनल के लोगों का ही है। हाँ, इसके बारे में ज़रूर बताने लायक चीज़ें हैं। ये लोगो G T A San Andreas जो गेम है उसके कैरेक्टर से इंस्पायर्ड है। रियल गेम वाली इमेज ये है और अपने सिद्धू भाई का लोगो ये है। तो ये रीज़न था इस टैटू के पीछे का। और नेक्स्ट टैटू है जो कि उनके लेफ्ट एंड राइट दोनों एल्बो में है। इसमें जो इनकी लेफ्ट एल्बो है उसमें उन्होंने फादर साहब के नाम का टैटू करवाया हुआ है, बलकौर सिंह सिद्धू उनका नाम है, और उनकी लेफ्ट एल्बो में उनकी माता जी के नाम चरण कौर जी का टैटू है। सो तुम इस चीज़ से इस बात को समझ सकते हो कि सिद्धू भाई अपने पेरेंट्स से कितना ज़्यादा प्यार करते हैं। और इसके बाद उनके राइट आर्म में ही उनके शोल्डर पे भी उन्होंने बिल्कुल कुछ एक महीने पहले ही टैटू करवाया था, जिसमें कि गुरु गोबिंद सिंह जी का एक संदेश लिखा है, कोई किसी को रज ना दे है जो ले है निज बल से ले है। जिसका मतलब है कि कोई किसी को तोहफे में राज नहीं देता, साम्राज्य लेते हैं वो अपने बल से, ताकत से लेते हैं। माफ़ी चाहूँगा मुझसे कुछ गलती हो गई हो तो, मुझे भी लग रहा है मैं ठीक से समझा नहीं पाया। बाकी शोल्डर वाले टैटू की ये details थी। और नेक्स्ट टैटू है जो है वो भी उनकी राइट फोर आर्म में ही है, जिसे कि आप देख ही सकते हो। तो इसको लेकर थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है काफ़ी लोगों के बीच कि ये हिस्ट्री के जिसे one of the most richest person माना जाता है मानसा मूसा, उसका टैटू है, क्योंकि सिद्धू भाई अपने रुतबे को मानसा मूसा से कंपेयर करते हैं, ऐसा पॉइंट रखते हैं कई बंदे। बट मुझे उतना सही नहीं लगता, क्योंकि एक तो तुम टैटू ही देख लो, उतना मैच नहीं करता, क्योंकि सिद्धू भाई को अगर मानसा मूसा का टैटू करवाना होता तो वो सेम टू सेम ही बनवाते हैं ना, और ये अगर मानसा मूसा का टैटू नहीं है तो क्या चीज़ है, अब आपके मन में सवाल तो आ ही रहा होगा। तो ये टैटू वेस्टर्न हिप हॉप में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, तुम्हें वहाँ की म्यूज़िक वीडियोस में ऐसे फेस मास्क पहने मिल जाएंगे आर्टिस्ट। ये ऐसे फेस मास्क का यूज़ जो थीव्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा करते हैं, इसलिए इस टैटू की वजह से गोट गाने की हुक लाइन में भी वो बोलते हैं, तेरे शहर दी पुलिस मैनू थीफ आखदी। ऐसा फेस मास्क 2014 के बाद से बहुत ज़्यादा ट्रेंड में आ गया, because America में एक थीफ ने ऐसा मास्क पहन के चोरी की थी। बट सिद्धू भाई ने इसकी वजह से नहीं बल्कि जस्ट अपनी आइडेंटिटी को दर्शाने के लिए गाने में बोला था कि वो चोर नहीं है, फिर भी पुलिस उन्हें समझती है उनके कामों की वजह से। बाकी tattoos थे जो मैंने बता दिए, इस बारे में तुम्हारी कोई राय हो, मेरी कोई गलती हो या तुम्हें कुछ एक्स्ट्रा बताना हो तो कमेंट्स में बता देना। बाकी ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखना।